एक चित्र जो उन्नीस सौ आठ को लिया गया है अमृतसर के हरमंदिर साहिब जी का, जिसे अंग्रेज, ईसाइयों व वामपंथियों ने golden temple कहना शुरू कर दिया। अब यह चित्र देखकर आपके मन में प्रश्न उठेगा कि यहाँ हिंदू सन्यासी ध्यान कैसे कर रहे हैं। चलिए कुछ इतिहास के पन्ने पलटते हैं। सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव जी, दूसरे गुरु अंगद देव जी, तीसरे गुरु अमरदास जी, चौथे गुरु रामदास जी, पांचवें गुरु अर्जुन देव जी, छठे गुरु हरगोविंद जी, सातवें गुरु हर राय जी, आठवें गुरु हरकिशन जी, नौवें गुरु तेग बहादुर जी और दसवें गुरु गोविंद सिंह जी। सभी गुरुओं के नाम में राम, अर्जुन, गोविंद, हर आता है। जब औरंगजेब ने कश्मीर के पंडितों को इस्लाम स्वीकार करने के लिए कहा तो कश्मीरी पंडितों ने गुरु तेग बहादुर जी के पास मदद के लिए गुहार लगाई। तब गुरु तेग बहादुर जी ने कहा कि जाओ औरंगजेब से कहना, यदि हमारे गुरु तेग बहादुर जी मुसलमान बन गए तो हम भी मुसलमान बन जाएंगे। यह बात पंडितों ने औरंगजेब तक पहुंचा दी। तब औरंगजेब ने गुरु तेग बहादुर जी को दिल्ली बुलाकर मुसलमान बनने के लिए दबाव डाला, लेकिन गुरु जी द्वारा अस्वीकार करने पर उन्हें यातना देकर शहीद कर दिया गया। अब प्रश्न यह है कि यदि सिख हिंदू से अलग है तो कश्मीरी पंडितों के लिए गुरु तेग बहादुर जी ने अपने प्राण न्यौछावर क्यों कर दिए? गुरु गोविंद सिंह जी का प्रिय शिष्य बंदा बहादुर उर्फ लक्ष्मण दास भरद्वाज गोत्र का ब्राह्मण था, जिसने गुरु गोविंद सिंह जी के बाद पंजाब में मुगलों की सेना को नाको चने चबवा दिए थे। कृष्णदत्त जैसे ब्राह्मण ने गुरु के सम्मान के लिए अपने संपूर्ण परिवार को कुर्बान कर दिया था। राणा रंजीत सिंह जी कांगड़ा की ज्वालामुखी देवी के भक्त थे। उन्होंने देवी मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया था। आज भी सिख देवी देवताओं की पूजा करते हैं। अब प्रश्न यह उठता है कि सिख कब, क्यों व कैसे हिंदुओं से अलग कर दिए गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से डरे ईसाइयों, अंग्रेजों ने हिंदू समाज को तोड़ने की साजिश रची। अठारह सौ पचहत्तर में स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज का गठन किया, जिसका केंद्र तत्कालीन पंजाब का लाहौर था। स्वामी दयानंद ने ही सबसे पहले स्वराज की अवधारणा दी। जब देश का नाम हिंदुस्तान है तो अंग्रेजों का राज क्यों? स्वामी दयानंद के इन विचारों से पंजाब में क्रांतिकारी गतिविधियों की बाढ़ आ गई। लाला हरदयाल, लाला लाजपत राय, सोहन सिंह, भगत सिंह के चाचा अजीत सिंह जैसे क्रांतिकारी नेता आर्य समाजी थे। अतः ईसाई मिशनरियों ने अभियान चलाया कि सिख व हिंदू अलग हैं, ताकि पंजाब में क्रांतिकारी आंदोलन को कमजोर किया जा सके। इसके लिए कुछ अंग्रेज समर्थक सिखों ने एक साजिश के तहत अभियान चलाया कि सिख हिंदू नहीं हैं और अलग धर्म का दर्जा देने की मांग की। जैसे हाल में कर्नाटक में कुछ ईसाई बने लिंगायत समुदाय के लोगों ने हिंदू धर्म से अलग करने की मांग उठाई थी।
ईसाई मिशनरियों ने उन्नीस सौ बाईस में गुरुद्वारा एक्ट पारित कर सिखों को हिंदू से अलग करके उन्हें अलग धर्म घोषित कर दिया। आज़ादी के बाद भी भारत के विखंडन की जिम्मेदारी कांग्रेस ने इसे बनाए रखा और इंदिरा गांधी के दौर में तो हिंदू और सिखों के बीच गहरी खाई ही खोद दी। मित्रों, हिंदू और सिखों का खून एक है। आज भी पंजाब में ऐसे परिवार हैं जिनमें बड़े पुत्र केशधारी सिख हैं और अन्य मोने अर्थात हिंदू। गुरु गोविंद सिंह जी ने सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पवित्र पंथ का गठन किया और कहा था कि मैं चारों वर्ण के लोगों को सिंह बना दूंगा। देश, धर्म व संस्कृति की रक्षा प्राण देकर ही नहीं, प्राण लेकर भी की जाती है। Ek Onkar सतनाम श्री वाहेगुरु, अर्थात परमात्मा एक और उसका नाम ओम है। यही एक सत्य नाम है। परमात्मा ही सब गुरुओं का गुरु है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको बहुत पसंद आई होगी। ऐसी ही और जानकारी प्राप्त करने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में भेजें। धन्यवाद।